ओम श्री गणेशाय नमः। राधे राधे दोस्तों, आज की वीडियो में हम जानेंगे चैत्र माह कृष्ण पक्ष में पड़ने वाली भालचंद्र संकष्टी चतुर्थी 2024 में कब है? 28 मार्च या 29 मार्च। भालचंद्र संकष्टी चतुर्थी मुहूर्त, गणेश पूजा का समय और भालचंद्र संकष्टी चतुर्थी के दिन चंद्रोदय का समय। धार्मिक मान्यता के अनुसार चतुर्थी तिथि देवी देवताओं में प्रथम पूजनीय भगवान श्री गणेश को समर्पित है। कृष्ण पक्ष की चतुर्थी को संकष्टी चतुर्थी और शुक्ल पक्ष की चतुर्थी को विनायक चतुर्थी कहा जाता है। हिंदू पंचांग के अनुसार चैत्र मास के कृष्ण पक्ष की चतुर्थी को भालचंद्र संकष्टी चतुर्थी कहते हैं। इस दिन भगवान श्री गणेश की पूजा करने से सभी कष्टों से मुक्ति मिलती है और हर मनोकामना पूरी होती है। शास्त्रों के अनुसार चतुर्थी तिथि के दिन चंद्र दर्शन का विशेष महत्व है। चंद्र दर्शन के साथ ही चंद्रमा को अर्घ देने से भी श्री गणेश की विशेष कृपा प्राप्त होती है। चंद्रमा को औषधियों का स्वामी और मन का कारक माना जाता है। चंद्रदेव की पूजा के दौरान महिलाएं संतान के दीर्घायु और निरोगी होने की कामना करती है। चंद्रमा को अर्घ देने से अखंड सौभाग्य का भी आशीर्वाद प्राप्त होता है। हिंदू कैलेंडर के अनुसार इस साल 28 मार्च के दिन गुरुवार को शाम छह बजकर छप्पन मिनट पर चैत्र माह के कृष्ण पक्ष की चतुर्थी तिथि लगेगी। उसके अगले दिन 29 मार्च शुक्रवार को रात आठ बजकर बीस मिनट पर चतुर्थी तिथि की समाप्ति होगी। चंद्रोदय समय के आधार पर भालचंद्र संकष्टी चतुर्थी का व्रत 28 मार्च गुरुवार को रखा जाएगा। 28 मार्च को भालचंद्र संकष्टी चतुर्थी पर गणेश पूजा का शुभ मुहूर्त प्रातः काल में सूर्योदय से लेकर सुबह सात बजकर अड़तालीस मिनट तक है। उस दिन सूर्योदय सुबह सवा छह बजे होगा। इस समय में शुभ उत्तम मुहूर्त भी होगा। इसके अलावा दोपहर बारह बजकर छब्बीस मिनट से दोपहर तीन बजकर बत्तीस मिनट तक शुभ समय होगा। अभिजीत मुहूर्त दोपहर बारह बजकर एक मिनट से दोपहर बारह बजकर इक्यावन मिनट तक रहेगा। उस दिन ब्रह्म मुहूर्त प्रातः चार बजकर बयालीस मिनट से प्रातः पाँच बजकर उनतीस मिनट तक है। भालचंद्र संकष्टी चतुर्थी व्रत के दिन रात में चंद्रमा की पूजा करके ही व्रत को पूरा किया जाता है। संकष्टी चतुर्थी में चंद्रमा देर से उदित होता है, इस वजह से व्रती को उस दिन चंद्रोदय की प्रतीक्षा होती है। भालचंद्र संकष्टी चतुर्थी पर चंद्रोदय रात नौ बजकर अट्ठाईस मिनट पर होगा। उस समय पर आप चंद्रमा को अर्घ देकर व्रत को पूरा कर सकते हैं।